आज स्वार्मास्योटिक्स प्रेक्टिकल नमबर 3 तीक है जिसके अंदर हम लोग प्रिपियर करेंगे सिंपल ऑइंटमेंट को अंदर परहले आप लोग क्या करूगे आप लोग पैनवर्ट में जो लाइनस ववह पीजा है उसकी ऊपर-उपर आप लोग टॉप परहटिंग दे हैं एक्सप्यरमेंट नमबर 3 की नीचे फीर प्रैपरेशन ओफ सिंपल ऑइंटमेंट्मेंट इहां पर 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 आग लगने से यह जो हमारा बर्णर की जो फ्लेम है उससे वो काला ना हो ठीक है अब हमें इंग्रीटिंट्स काँसे चाहिए हमें नहीं हम मी के इसके बाद हमारे सामी पर प्रोसीजेर हमलोग देख लेते हैं specifixion के मुताबब इस थी तीक हो गया एनकि जो भी उसके specifixion ही लाइक इस वन तो हम लोग उसके मुताबिक उसको बजन कर लेंगे अब टते वाइट softs paraffin इन बीकर आप लोग एक बीकर के इनदर white soft paraffin ले लोगे and add Cetosteril Alcohol और उसके अंदर Cetosteril Alcohol उसमें शामिल कर दोगे place the beaker in a water अब आप लोग वाटर बाथ अब आप लोग क्या करोगे beaker को water bath में रख देते हो and put it on the burner और उसको आप लोग बर्नर के उपर रख दो अगर आपको लगते है वाटर बाथ के जुरू रहते है तो आप लोग वाटर बाथ के अंदर हकर आप लोग इसको बर्नर के उपर रख देते हो ठीके और अपनी फ्लेम को हलका कर लोगे add the remaining ingredients in preparation आप लोग अपनी उस तियार करदा जो आप लोग की आप लोग बाकी अजज़ा को शामिल कर लोगे add कर दोगे with constant stirring यानि के मुसलसल हिलाने के साथ until a uniform mixture is formed जब तक के मीन आपके पास until उस वक तक uniform आपके पास यकसा mixture formd बन जाते हैं ठीक हो गया all the preparations to cool allow the sorry allow the preparation to cool at room temperature आप लोग ज्यादा देते हो कि अपना आपका जो preparation है वो ठंडा हो जाए room temperature पर and solidify और ठोस हालत में आजाए इसके बाद precautions आपने अहतियात करनी है कि don't overheat the mixture आपने अपने mixture को बहुत जाधा गरम नहीं करना यूज जिस इस इस्तामालात कहां पर हैं आप लोग इसको समाल कर सकतो आज्याएं इम इसी भी अपने medicine को अपनी इस ointment त्यार करदा ointment के अंदर आप लोग mix करते हो और फिर बाद में उसको अपनी skin के उपर apply कर दो right easy to prepare है आप लोग इसकी opposite side पे अपने white paper पर beaker, burner, wing balance, stirrer, spatula, tripod strand या wire gauze इन में से आप लोग कोई से भी 2 या mean 3, 3 से 4 आप लोग apparatus जो है वो white paper पर बना लोगे और अगर आप लोग net से उसको download करते हो तो net से download करके आप लोग print निकलवा के आप लोग उसको भी paste कर सकते हो right और next page पे आप लोग क्या करोगे आप लोग एक wide mouth container आप लोग एक container बनाते हो like this one इस सरह का आप लोग एक wide mouth container आप लोग एक बड़े मूँ वाला जनके बड़ी जिसकी cap होती है ऐसा आप container बना लोगे ठीके जिसके यहां पर आप लोग mention कर दोगे that it is simple ointment ठीक हो गया आप लोग इसको perfection के साथ बना होगे और यहां फिर इसके साथ आप लोग एक collapsible tube बना दोगे ठीक हो गया collapsible tube जैसे हमारे पास polyfax की tube होती है आप लोगों ने polyfax की जैसे आपने देखी होगी polyfax की tube होती है बिल्कुल उस तरह से आप लोगों ने यहां पर यह tube बना देनी है इसके साथ आप लोग mention कर दोगे that it is collapsible tube ठीक हो गया collapsible tube collapsible tube रैट और इसके साथ आप लोग लिख देते हो wide mouth container या फिर जार ठीक है जिसमें से आप लोग बासानी इसका कैप खोल कर और आप लोग बासानी इसमें से ointment इस्तामाल कर सकते हो निकाल सकते हो रैट यह आप लोगों का हो गया wide mouth container यह दो चीज़ें आप लोग बनाओंगे उसके next page पे जहां पर आप लोग ने procedure लिखा है या फिर यहां पर आपने यूज़े लिखे थे ठीक हो गया और जहां पर आप लोग अप्रेटस लिखते हो इसके opposite question हो तो आप लोग comment section में मुझे question कर सकते हैं thank you so much allah hafiz